अब EVM खुलना शुरू हुई है और जल्दी और तेजी से आकड़े आएंगे 120 मद्यप्रदेश के जो रुजान आए है उनमें 69 पर BJP आगे यानि बड़ी लीड बनाती हुई BJP मद्यप्रदेश में ये BJP के लिए बहुत बड़ी खबर अब यह भी देख लिजिए अठारा का गया फैए 120 में से 79 में आगे हैं इसलिए बहुत ज्यादा खुश होने के जरूरत नहीं है अभी यह चुकी शुरूराती है बिल्कुल शुरूराती है इसलिए मैं खामोश हूँ अभी सब कुछ पता चल जाएगा और यह जो लड़ू और हलुआ इस सब रखा रहे जाएगा यह लहार शीट से गोविन सिंग आगे चल रहे हैं मद्परदेश में हर बार जीतते हैं वो लेकिन विजय जी यह बात तो सही है कि जो जैसा आप उम्मीद कर रहे है वैसा तो नहीं हो रहा है यह पोश्टल बैलेट के लिएकर मैं पहले ही कह चुका हूं अब तो खुल गई इवियम हाई वियम के रिजल्ट जैसे जैसे आने शुरू होंगे हम उस पर बाकायदा अपना पक्ष कॉंग्रेस पार्टी का रखेंगे और मैं फिर कह रहा हूं कि मद्य परदेश में कॉंग्रेस एक तरफा जीत हासिल करेगी ऐसी हमें अभी भी मद्य परदेश में 124 में से 71 हो गई बीजेपी कि आप करें कॉंग्रेस एक तरफा जीत हासिल करेगी शालनी के बास चलते हैं शालनी मैं राइपूर चल रहा हूं यतेंद्र के पास यतेंद्र कॉंग्रेश के वार रूम में वहाँ पर मौझूद है, 36 गड़ में अब गैब जो है कॉंग्रेस ने बढ़ा कर दिया है, 32, 53, 55 सीटों का जो रुजान आया है, उसमें 32 पर कॉंग्रेस आगे, 23 पर बीजेपी आगे, यतेंद्र देखें बिल्कुल किशोर मैं, 36 गड़ कॉंग्रेस का जो कंट्रोल रूम है, वहाँ पर मैं मौझूद हूँ और आप देख सकते हैं, 36 गड़ कॉंग्रेस के नेता इस कंट्रोल रूम में मौझूद है, और एक-एक सीट पर जो शुरुवाती रुजान आ रहे हैं, और आगे किस तरह से मोनिटर, किस तरह से कंट्रोल रूम याँ पर काम करना है? जो करेंगे या जो हमको जो कारवाही करने निर्वाचन आयोक्स में जो भी है, संबन्दि तक सेंटर पर है, उनके कारकता हो के संपरक में आप याँ बिल्कुल एक दा मिनेट टू मिनेट हम बिल्कुल उनके संपरक में है, लेकिन किशोर में आपको दिखा दू, निउज इस गड़ में आगे चल रही है